Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 hindi की वर्कशीट नंबर 35 यानी कि 35 को। आज की वर्कशीट भी बेहद आसान है, साथ ही साथ बहुत इंटरेस्टिंग रुचिकर भी है। आज हम पढ़ने वाले हैं इस वर्कशीट में एक कविता, अट नहीं रही है। अट का अर्थ होता है समाना, कि समाया नहीं जा रहा है। इतनी सुंदरता है प्रकृति में, इतनी सुंदरता है वसंत ऋतु में। तो ये जो कविता है ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी द्वारा रचित है। तो बहुत सुंदर कविता है, उसको हम पढ़ेंगे, समझेंगे। उसके बाद आसान से कुछ क्वेश्चन दिए गए जिनको हम सॉल्व करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट कार्यपत्रक संख्या 35 है। हमारा विषय हिंदी है, जिसमें हम कविता पढ़ने वाले अट नहीं रही है। आज की दिनांक है 23 सितंबर 2020। चलिए कविता के साथ हम शुरुआत करते हैं। अट नहीं रही है आभा फागुन की, तन सट नहीं रही है। अट नहीं रही है तो यहाँ पर जो कवि है इन पंक्तियों में, वो फागुन माह में जो वसंत ऋतु आती है, फागुन में आती है, लगभग फैब में आती है, फैब और मार्च में रहती है, तो उस वक्त की वसंत ऋतु है उसका बड़े अच्छे तरीके से वर्णन करते हुए कह रहा कि फागुन की आभा इतनी अधिक है, खूबसूरती इतनी अधिक है कि वो अट नहीं रही है, समा नहीं रही है। बहुत ज़्यादा खूबसूरत चारों तरफ मौसम हो गया है। कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो। और कवि यहाँ पे मानवीकरण कर रहा है। मानवीकरण मतलब होता है कि प्रकृति को मानव जैसी उपमाएं दे देना, कि प्रकृति है ऐसा लग रहा है जैसे वो सांस ले रही है। अब वसंत ऋतु में क्या होता है, नए पौधे होंगे, नई नई कोंपलें होंगी, नई नई कोमल पत्तियां निकली होती है, रंग बिरंगे फूल होते हैं चारों तरफ। और जब हवा लेती है तो हवा वो उस खुशबू से भर जाती है। तो इसलिए कवि कह रहा है कि ऐसे लगता है जैसे फागुन खुद सांस ले रहा हो और वातावरण घर घर भर देते हो, मतलब हर घर में वो खुशबू है वो बिखरा देते हो, वातावरण को महका देते हो। उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। और कवि को ऐसा भी लगता है कि जैसे फागुन है वो आसमान में उड़ने के लिए अपने पंख फड़फड़ा रहा है, पर पर कर देते हो, यानी कि पंखों को फड़फड़ा रहा है। आंख हटाता हूँ हट नहीं रही है। और सुंदरता पर इतना अधिक कवि मोहित है, जो वसंत ऋतु की सुंदरता है, कि वे कहते हैं कि वो आंख हटाना तो चाहते हैं उस सुंदरता से, हट नहीं रही है, लेकिन आंखें हट नहीं रही है। तो यहाँ पर भी फागुन का मानवीकरण किया गया है कि उसकी सुंदरता को इस तरीके से दिखाया गया है, दर्शाया गया है कि जैसे वो मानवीय सुंदरता हो।
पत्तों से लदी कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर में। और साथ ही साथ कि यहाँ जो फागुन का माह होता है या वसंत ऋतु होती है, सभी पेड़ पौधों में नए नए पत्ते निकल आते हैं। तो पत्तों से लदी है डाल, नए पत्ते निकल आए हैं और रंग बिरंगे फूल खिले हुए हैं। कहीं पे हरा है तो कहीं पे लाल रंग का है, कहीं पड़ी है उर्मे मंद गंध पुष्पमाल। और कवि को ऐसा लग रहा है जैसे प्रकृति ने खुद अपने गले में रंग बिरंगे खुशबू वाले सुंदर से फूलों की माला पहन ली हो। पाट पाट शोभा श्री पट नहीं रही है। तो यहाँ पे पट का अर्थ समाना नहीं समाना होता है, जैसे कि अट का है उसी तरीके कि इतनी अधिक सुंदरता कण कण में, पाट पाट शोभा श्री, पाट पाट का जगह जगह यानी कि कण कण में इतनी अधिक सुंदरता बिखरी पड़ी है कि वो समाहित नहीं हो पा रही है। धरती है, धरा है, उसमें वो सुंदरता है वो नहीं समा पा रही है। तो यहाँ पर आसान सी बड़ी अच्छी पंक्तियों में कवि ने बताया कि वसंत ऋतु जब आती है तो चारों तरफ फूल होते हैं, रंग बिरंगे फूल होते हैं, नए पत्ते होते हैं, कोंपले होती है और सुंदरता देखने लायक होती है। तो ये थी कविता जिसको हमने समझा। यहाँ पर आपको भावार्थ समझने की आवश्यकता नहीं है, हमने साथ ही साथ समझ लिया। शब्दार्थ हम देख लेते हैं। अट का अर्थ है समाना और पाट पाट यानी कि जगह जगह या कण कण, शोभाश्री मतलब सौंदर्य से भरपूर और पट का अर्थ है समा नहीं रही है। अब हम प्रश्नोत्तर की बात करते हैं। आसान से कुछ प्रश्न दिए गए हैं, पांच क्वेश्चन दिए गए हैं हमें, जिनके उत्तर आपको लिखित में यहाँ मिलेंगे। पहला जो हमारा आज का प्रश्न है, क्वेश्चन दिया गया है, वो है कि कवि की आंख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है। कवि फागुन की सुंदरता पर मोहित है और चारों तरफ वसंत ऋतु की इतनी अद्भुत सुंदरता है कि कवि की आंख फागुन की सुंदरता से हट नहीं रही है। दूसरा क्वेश्चन दिया गया है, फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न होता है। फागुन में सभी पेड़ पौधों पर नए नए पत्ते निकल आते हैं और डाली डाली रंग बिरंगे फूलों से लद जाती है, जो बाकी ऋतुओं में नहीं होता है। उसके बाद तीसरा हमारा क्वेश्चन दिया गया कि प्रकृति के सौंदर्य की दृष्टि से आपको सबसे अच्छी ऋतु या महीना कौन सा लगता है। ये आपका अलग हो सकता है तो आप अलग लिखोगे और क्यों ये भी आपको लिखना है। तो यहाँ पे मैंने अपनी तरफ से उत्तर दिया है कि मुझे प्रकृति के सौंदर्य की दृष्टि से वसंत ऋतु सबसे अच्छी लगती है, क्योंकि इस वक्त सभी पेड़ों में नए नए पत्ते निकलते हैं, चारों ओर हरा भरा और रंग बिरंगा दृश्य होता है। चौथा क्वेश्चन है, कविता में मानवीकरण अलंकार के दो उदाहरण ढूंढ कर लिखिए। ये मानवीकरण अलंकार क्या होता है कि जब प्रकृति के ऊपर या निर्जीव वस्तुओं को ऐसा दिखाया जाए जैसे कि वो मानव की तरह है, जैसे घटा मुस्कुरा रही है, बादल मुस्कुरा रहे हैं, तो मुस्कुराते हैं हमें ना, तो वो मानवीकरण अलंकार है। तो यहाँ पर भी इस कविता में कुछ मानवीकरण अलंकार है वो प्रयोग किया गया, जैसे कहीं सांस लेते हो, इस पंक्ति में अब प्रकृति है ऐसे दिखाया कि जैसे वो सांस ले रही है।
उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। यहाँ पर भी दिखाया गया है कि जैसे वो उड़ना चाहते हैं, अपने पंखों को फड़फड़ा रहे हैं, तो यहाँ दोनों पंक्तियों में मानवीकरण अलंकार है, उनका प्रयोग किया गया है, प्रकृति को सजीव की तरह दिखाया गया है। पांचवा क्वेश्चन जो हमारा है, एक गतिविधि दी गई है कि हमें सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी है, उनके बारे में और जानकारी इकट्ठी करनी है और उनकी रचनाओं के नाम भी हमें बताने हैं। तो सारी जानकारी है वो मैं ले आया हूँ। यहाँ पे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हिंदी कविता के छायावादी युग के चार प्रमुख जो स्तंभ थे उनमें से एक माने जाते हैं। वे जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत और महादेवी वर्मा के साथ हिंदी साहित्य में छायावाद के प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं। यानी कि ये प्रकृति के कवि रहे हैं, प्रकृति के बारे में लिखता रहे हैं, लिखते रहे हैं। उन्होंने कहानियाँ, उपन्यास, निबंध भी लिखे हैं, लेकिन उनकी जो ख्याति है वो विशेष रूप से कविता के कारण ही है। उनकी रचनाओं की बात करें तो काव्य ग्रंथों में अनामिका, परिमल, गीतिका, अणिमा, नए पत्ते, आराधना शामिल है। लंबी कविताओं की अगर बात करें तो तुलसीदास, राम की शक्ति पूजा, सरोज स्मृति ये प्रमुख है। और गद्य रचनाओं की बात करें तो चतुरी चमार, प्रभावती और निरुपमा ये विशेष रूप से उनकी गद्य रचनाएं प्रसिद्ध रही है। तो ये थी हमारी आज की हिंदी की वर्कशीट, आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी अच्छी चल रही होगी, आप घर पर होंगे, सुरक्षित होंगे और अपनी पढ़ाई को जारी रखे हुए होंगे। इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हाँ, एक छोटे से कमेंट का भी वेट रहता है। Thank you, bye bye, have a nice day.